नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि swaddling जो होता है उसको करने से इससे क्या हो जाएगा भाई, क्यों करवाते हैं सब लोग, क्यों कहते हैं कि बच्चों को swaddle करो swaddle करो। अगर हम अपने बच्चे को नहीं कराते हैं तो इसमें क्या प्रॉब्लम होती है। चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। देखिए मदर्स, आपका बच्चा जो होता है ना, वो जब छोटा होता है तो बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि वो बहुत रोते हैं, बहुत रोते हैं, बहुत रोते हैं। जिसमें से मेरा जो खुद का बेटा है वो छोटे में बहुत रोता था, बहुत ज़्यादा। इसके अपोजिट जो मेरी बेटी है वो बिल्कुल नहीं रोती थी। उनको तो हमें उठा उठा करके जो अपना जो ब्रेस्ट फीड है वह कराना पड़ता था। बट मेरे बेटे के साथ में ये था कि उन्होंने ब्रेस्ट फीड किया, 5 मिनट्स के लिए खेला एंड then again वह रोने लग जाते थे। तो यहाँ पे बात आ जाती है अब swaddling की कि ऐसा क्यों करता है बच्चा। ऐसा इसलिए करता है क्योंकि बच्चा जो है अभी तक मदर के गर्भ में था, उसके गर्भ में उसको लगता था हमेशा एकदम बॉल की तरह, वो फुटबॉल की तरह अंदर बैठा रहता था, बिल्कुल घुस करके एकदम जैसे कंगारू होता है अपने माँ के पेट में रहता है इस तरीके से। तो बच्चे को हमेशा कसा कसा अच्छा लगता था। अब बच्चा जब बाहर आया, बाहर का एटमॉस्फेयर देखा उसने, उसको सर्दी नहीं पता, उसको गर्मी नहीं पता, उसको बरसात नहीं पता, उसको अपने फैले हाथ नहीं पता कि क्या हो रहा है, ये लोग कौन है जिसके हम शक्ल देख रहे हैं, फेस देख रहे हैं। तो बच्चा काफ़ी इरिटेट होता है, परेशान होता है कि मैं कहाँ था, कहाँ आ गया। जैसे ऐसे नॉर्मली आप लोग भी अगर घर चेंज करते हैं अपना, तो हमेशा आपको भी लगता है कि हम उससे अच्छे तो पहले ही घर में थे। भले आपको यहाँ रहने के बाद दूसरे घर में अच्छा लगने लगेगा, ये जो जगह पे आप रह रहे हैं दूसरी जगह पे आपके लिए बहुत बेटर है, वहाँ से भी अच्छी है, बट आपको अपने पुराने घर की याद आती है अगर आप कोई नया घर शिफ्ट करते हैं। तो ऐसे ही बच्चों के साथ में जब बच्चे ने शिफ्टिंग करी है तो उसको पुराना अपना याद आता है। तो उस केस में क्या करते हैं कि बच्चे को swaddle कर देते हैं, अच्छी तरीके से रैप कर देते हैं। तो इससे क्या होता है, बच्चे को फील होता है कि मैं अपने पुराने ही घर में हूँ, वो कंफर्ट फील करता है, उसको अपनापन सा लगता है, इसलिए बच्चा वहाँ पर चुप हो जाता है। तो जब बच्चे ज़्यादा रोते हैं ना, छोटे बच्चे जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं ख़ास तौर पे, तो उनके साथ में ये सिचुएशन हमें क्रिएट करनी पड़ती है, swaddling की जो प्रोसेस है उसको क्रिएट करना पड़ता है, जिससे कि बच्चा कम रोए और बच्चे की एनर्जी वेस्ट ना हो, बच्चे का बेटर डेवलपमेंट हो सके। क्योंकि बच्चा रोएगा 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 तो उसका डेवलपमेंट कैसे अच्छा हो पाएगा, आप ही सोच सकते हैं। तो इसलिए बच्चे के बेटर डेवलपमेंट के लिए हमें बच्चों को जो है swaddling करनी पड़ती है। तो उम्मीद करती हूँ मैंने आसान और सरल शब्दों में आपको बताने की कोशिश करी है कि कई सारी मदर्स ने मेरे से ये क्वेश्चंस पूछा था, इसलिए मैंने सोचा इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना देती हूँ मैं, जिससे कि आप सभी की हेल्प हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे सारी मदर्स। अगर फिर भी कुछ क्वेश्चन है, डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। और इस वीडियो को अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करना जरूर मत भूलिएगा अदर मदर्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके, ठीक है। और अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसी तरह के और यूजफुल वीडियोस देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.